आउज बिल्लाहिमने शहित्वाने रजीम बिस्मिल्लाहित्वाने रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ मौसिन दवा और आप लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूरेंट सपोर्ट सर्वेशिव यूट्यूब चैनल दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो की जो हमारी अफाइनमेंट नंबर वन आई होई है सप्रिंग 2020 की उस हवाले से है दोस्तों आज की अफाइनमेंट शुरू करने से पहले मैं आपको पताता चलूं कि मेरा एक चैनल है 24R7 टीचर्स ऑनलाइन जिसके उपर मैंने आपके जो मुश्किल सब्जेक्ट हैं जिनमें आपका ये CS601 डेटा कम्यूनिकेशन का भी सब्जेक्ट है उसके लेक्चर अपने रिकॉर्ड करके रखें हैं आप लोगं की सहुलत के लिए तो आप लोग 24R7 टीचर्स ऑनलाइन पर जाईए और वहां पे डेटा कम्यूनिकेशन के जो लेक्चर्स अवेलेबल हैं आप उ उसका जो URL है वो आपको सक्रीम पर भी नजर आ रहा है और इस वीडियो के description में भी मैंने add कर दिया है दोस्तों बढ़ते हैं हम अपनी assignment की तरफ और सबसे पहले हम जो है देख लेते हैं इस assignment की requirements क्या हैं दोस्तों हम में इस assignment पे एक case study दिया हुआ है हम वो देख लेते हैं स जब तक हम case नहीं देखेंगे तो हम उसे जो requirements पुछी कहीं हैं तो हम उनका जो है जवाब नहीं दे सकेंगे उसमें है suppose Prime Minister PMS of two countries ABC and XYZ are holding an important meeting through video conference के दो countries है और उनके जो Prime Minister है वो meeting करना जाते हैं एक video conference के थुरू the native language of both countries are different जोन की languages है different है however both the PMS have agreed upon use English language for discussion English जो है वो use करेंगे it means के the set of rules जो उन्होंने that govern the communication जो उन्होंने पहले डिफाइड कर लिये हैं there are two meeting hall हमारे पक दो meeting hall है hall one and hall two in PM house of ABC country ABC country के अंदर बोथ having different computer network वहां पर मुक्तलिफ computer network है hall one have computer network of 18 computer where each computer is directly connected to the other computer in network where hall two have each computer connected with each other through self dedicated central device to forward data only indent destination now two hall है पहले hall के अंदर 18 computer है और हार computer अपफ में connected है और दूसरा hall two है उसके अनर आठ computer है और वो एक central device के थूँ connected है और डिटा को transfer करने के लिए from source to destination and the same hall has been used for meeting of the PMF और यही same hall जहा है वो यूज किया जाहेंगे इस video meeting के लिए बोथ the hall are connected with each other दोनों जो हाल है वो अपफ में भी connected है थूँ a intermediary networking device एक networking device के सरी है meeting is being held in smooth flow where each PM can listen and speak to each other at the same time और एक ही वक्त के उपर जो दोनों मतलब prime minister है वो बात कर सकते हैं तो यह है दोस्तो हमारा case इसके बाद हमें जो है यह 10 questions दिये गई हैं हमने इन 10 questions को जो है answer करना है हम दोस्तो बारी बारी इन questions को देखते हैं और साथ ही जो है मैं इनके answer आप लोगों को बताता चला जाता हूं दोस्तो हमें इस assignment के solution के अंदर जो है साथ ही एक table भी दिया गया है कि हमने उस table को जो है वो fill करना है वो table क्या है उसमें पहले question number है फिर question है और फिर हमने अगले column के अंदर जो है वो answer बताना है which type of topology is used in hall 1 के हम कौन सी जो topology है वो hall 1 के अंदर जो है use कर रहे हैं साथ connected है तो जब हमारे पास मतलब हर computer एक दूसरे computer के साथ dedicated link के उपर connected हो का तो तो in this situation we are using the mass topology हम mass topology जो है वो use कर रहे होते हैं दोस्तों मैं आपको फिर बताता चलो 24R7 teachers online के उपर मेरा जो है वो 501 के भी lecture available है उसके मैंने बड़ी अच्छी detail के साथ और graphically चीज़ों को represent किया हुआ है अगर किसी ने मेरे वो lecture सुने हैं तो उसको तो ये assignment बलके उसने बना ली होगी तो आपको भी मैं कहूंगा आप 24R7 teachers online पर जाएं और जो मेरे lectures available हैं आप उन से वरूर फाइदा उठाएं उसका जो link है वो description में आपको मिल जाएगा और वीडियो के शुरू में भी आपको मिल जाएगा दोस्तो इसके बाद है हमारा दूसरा question दूसरा question क्या है what is the total number of link required in identify topology for the hall 1 अब हमने question number 1 के अंदर जो है जो topology identify की है मतलब हमने match topology की है तो उसके लिए हमें कितने number of links जो है वो required होंगे अब देखें hall 1 के अंदर जो है हमारे पाफ 18 PC है ठीक है अब इसके लिए जो link calculate करते है हम उसके लिए हम formula use करते है n n n से मुराज जो है वो number of nodes है या PC's है जो उस network के अंदर exist करते हैं और फिर into n minus 1 or divided by 2 अब देखें n जो है node हमारे पास वो 18 है तो into 18 minus 1 or divided by 2 तो जब हम 18 में से 1 निकालेगे तो सत्रा रह जाएगा सत्रा को जो हम 18 के साथ जरब देंगे और उसक तक्सीम करेंगे 2 के साथ तो हमारे पास number of links जह है required in the hall 1 वो हमारे पास 153 आ जाएंगे इसके बाद हमारा question number 3 है question number 3 क्या है what is the total number of ports being used in identify topology in hall 1 हमने जो question number 1 के अंदर topology identify की है अब हर PC के साथ हमें कितनी number of ports की जरूरत है कितने holes की जरूरत है अगर आपने मेरे lecture सुने हैं तो वहाँ पे मैंने match topology के साथ वो hole red color के box के अंदर जो है वो दिखाए हुए है कि तीसरा lecture है I think मेरा वहाँ पे मैंने topologies network topologies का complete समझाया है with the graphical representation of these network topologies तो यहाँ पे जो हमें ports required हैं उसके लिए भी हम formula यूज करते हैं उसका formula क्या है n-1 अब यहाँ पे भी n represent कर रहा है number of nodes को कि हमारी उस network के अंदर कितनी number of nodes हैं तो यहाँ पे देखें 18 हमारी nodes हैं minus के 1 तो हमारे पास 17 number of ports हैं मतलब हर PC के साथ 17 जो है वो hole होंगे दूसरे PC को connect करने के लिए इसके बाद हमारा question number 4 है question number 4 किया है what computer topology is being used in hall 2 अब पहले बात चल देती hall 1 की अब तू के अंदर कॉंसे topology यूज कर रहे हैं if we are seeing our case हमांकर अपने case को देखते हैं तो in this case the author is clearly mentioned that each computer is connected to the central device जो computer है वो central device से connected है when the all computer is connected with the central device then we can use the star topology हम star topology यूज कर रहे होते हैं क्योंकि उसके अंदर एक central device होती है और उस central devices से हमारी जुतनी भी number of nodes हैं वो सारी या hosts हैं वो सारी उसके साथ connected होती है इसके बाद हम अरपा question number 5 है identify the connection connecting device that is being used in the identify topology hall 2 अब hall 2 के अंदर हमने start apology को identify किया है अब वो यह पूछ रहा है कि इसके लिए हम कौन सी connecting device जो है वो यूज कर रहेंगे तो दोस्तों जब भी हम start apology यूज करते हैं तो उसके अंदर हमारी connecting device है जो center में काम कर रही होती है that is known as hub तो वो एक hub होती है अब इसकी भी मुख्तली sports होती है कोई 8 port का hub है को 16 का 32 का 64 का तो इसी तरह जहसे जहसे अपर बढ़ते जाएंगे तो उसकी ports जहें वो बढ़ते चली जाएंगी इसके बाद हमारे पाफ जो है question number six है six क्या है which category geographical wise of network existing hall one के अगर हम geographical wise network को देखें तो दोस्तों हमारे पाफ दो computer networks होते हैं एक land एक band अब जो हमारा hall one है उसके अंदर जो network exist कर रहा है वो है land local area network क्यूंके वो same ही building के अंदर है और same जब एक network same building के अंदर exist करता है तो वहां पर उस network को हम local area network करते हैं with respect to the geographical area इसके बाद question number seven है जी question number seven के ओपर देखें which category geographical wise of network exist in hall two अब hall two के अंदर कौन सा network जो है exist करता है in hall two it is also work as land वहां पर भी जो है land आपका exist कर रहा है local area network क्यूंके ये भी आपका same building के अंदर है इसके बाद फिर आपका question number eight है identify the type of network being created when the network of both countries are connected with each other for meeting of PMS अब यहां पर देखें two networks connected हैं और they are apart from away वो एक दूसरे से बहुत दूर हैं और जब आपके network बहुत ज़्यादा दूर हो even that के cities में हो different countries के अंदर हो different regions के अंदर हो तो this work network is known as the when wide area network तो इसको हम जो है वो wide area network कहते हैं दोस्तों इसके बाद आपको अगली screen के उपर जो है question number nine नजर आ रहा है जो के है identify the communication mode which is enabling the both PMS to listen and speak to each other at the same time अब यहां पे भी आपके पास जो है different modes होते हैं communication के उसमें आपके पास simplex mode है half duplex mode है और full duplex mode है अब इस situation के अंदर when everybody is speaking and listing at the same time in this situation we are using the full duplex mode क्योंके इसमें जो है at the same time जो है वो communication एक तरफ से data send भी हो रहा होता है और दूसरी तरफ से data receive भी हो रहा होता है लेकिन दूसरे जो हमारे mode है simplex mode में तो एक बंदा एक टाइम में एक बंदा एक काम कर सकता है एक बूलेगा दूसरा सुनेगा और जो half duplex है उसमें एक बंदा बूलेगा जब वो खामोश हो जाएगा तो फिर दूसरी तरफ से जो है वो दूसरा बंदा बोल सकता है लेकिन full duplex mode आपका ऐसा duplex mode है जिसके अंदर at the same time data को send भी किया जा सकता है data को receive भी किया जा सकता है तो in our case जो है वो PMS जो है प्राइम मिनिस्टर दोनों countries के वो at the same time listen भी करेंगे और speak भी करेंगे डायलोग भी होंगे तो इसलिए हम लोग जो है वो full duplex mode यूज करेंगे आखिर के अंदर दोस्तो हमारी है which layer devices will be used to connect the network of the both countries for video conference इसके लिए हम कौन सी जो है वो layer यूज करेंगे तो दोस्तो ये भी मेरा I think के layering के उपर भी मेरा lecture है बहुत अच्छा लेक्चर है वहां पर मैं ने layering को within detail समझाया हुआ with the graphical representation तफ्वीरी शकल के अंदर जो है वो समझाया हुआ है लेकिन यहां पर जो है अभी I think के वो lecture publish नहीं हुआ आप 24 hour 7 teacher online के उपर जाईए वहां पर जितने lectures publish हो चुके हैं तो almost आपकी assignment जो है वो उनसे complete बन जाती है तो यहां पर जो है हम लोग network layer जो है यूज कर रहे हैं क्यूंकि जो दोनों countries है वो एक ही network से connect हो रहे हैं और I think के वहां पर router या bridge एक यूज किया जा रहा है तो वो router जो है वो network clear के उपर काम करता है तो इसलिए हम यहां पर network layer जो है वो use कर रहे हैं to connecting the network of two countries, दो countries के लिए जो हमारी video conference होने वाली है तो द assignment बनाने का मैं फिर आखिर में आप लोगों को कहूंगा 24R7 teachers online पर जाईए वहां पर CS601 के भी lecture available है आप उनसे भी फाइदा उठाईए दोस्तों अगर आपको मेरी videos अच्छी लग रहे हैं तो आपने like कीजिए, comment कीजिए और अपने दोस्तों के साथ share कीजिए जिनका ये subject ह मिलते हैं अगली इफी assignment solution के साथ ये GDB solution के साथ उफ़कर तक के लिए मुझे जावत दीजिए, thank you very much दोस्तों, Allah Hafif